प्यारे दोस्तों, हम देख रहे हैं आज मॉडल पेपर नंबर दो हिंदी विषय का कक्षा दसवीं का पूरा मॉडल पेपर का Solution हम देखेंगे। इसमें सारे के सारे प्रश्नों को लिया गया है और आपका जो नया ब्लूप्रिंट है उसी के आधार पर जो है ये प्रश्न पत्र है आपका, और बहुत ही विशेष प्रश्न पत्र है ये मॉडल पेपर नंबर टू है और इसके बाद मॉडल पेपर नंबर थ्री दिया जाएगा। इस तरह से आपके और भी मॉडल पेपर कराए जाएंगे। मॉडल पेपर वन जो है आपका पहले ही करवा दिया गया है। तो ये सारे के सारे जो क्वेश्चंस देख रहे हैं इन सभी के उत्तर मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ। हर क्वेश्चन के उत्तर आपको यहाँ पे मिलेंगे, जैसा कि आप क्वेश्चंस देख रहे हैं। सारे क्वेश्चंस के उत्तर हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। आपका जो नया प्रश्न पत्र है इसमें बीस प्रश्न पूछे जाएंगे आपसे और इन बीस प्रश्नों के उत्तर आपको देना अनिवार्य है। तो चलिए देखते हैं इन प्रश्नों के कैसे उत्तर रहेंगे और किस तरह के प्रश्न यहाँ पे पूछे गए हैं। पहले प्रश्न से स्टार्ट करेंगे जो कि आपके एमसीक्यू आएंगे बारह बारह एमसीक्यू पहले हम देखेंगे, उसके बाद खाली स्थानों को पूर, पूरा करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस प्रश्न पत्र के उत्तर को और देखते हैं कैसा प्रश्न पत्र है और कैसे इसमें प्रश्न है। सबसे पहले प्रश्न की बात करते हैं। खंड अ में जो आपके बारह प्रश्न आएंगे वो आएंगे आपके सारे के सारे एमसीक्यू। तो पहला जो प्रश्न है, तुम्हें धोखा नहीं देना चाहिए था, वाक्य में धोखा संज्ञा है। तो धोखा जो है ये कैसी संज्ञा है, ये आपसे पूछा गया है कि ये धोखा जो वाक्य है ये कैसा संज्ञा है। तो धोखा दिया है इसका मतलब क्या है, ये संज्ञा, ध्यान देना है आपको। ये जो संज्ञा है ये क्या है, धोखा। जैसा कि आपको महसूस हो रहा है धोखा यानी कि भाव प्रकट कर रहा है अपना। तो यहाँ पर जो है भाववाचक संज्ञा जो है इसका उत्तर हो जाएगा। धोखा देने का मतलब हो गया भाव प्रकट करना, अपना भाव प्रकट किया जा रहा है। तो अ ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा जो है, इसमें से किस शब्द में उपसर्ग नहीं है, यानी कि जिस शब्द में उपसर्ग नहीं है उसमें आपको बताना है कि कौन सा शब्द जो है उपसर्ग नहीं है। आहार में उपसर्ग है, ठीक है, प्रहार में भी उपसर्ग है, विहार में भी उपसर्ग है, लेकिन अगर आप देखते हैं कहार, कहार में उपसर्ग नहीं है। तो यहाँ पर जो है आपसे नहीं पूछा गया, ये ध्यान रखना है कि आपसे पूछ क्या रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपसे क्या पूछ रहा है। अगर आप समझ रहे हैं तो आप जो है आंसर दे पाएंगे। तो कहार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, हमारे हरी हारिल की लकड़ी, वाक्य में हारिल शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है। वाक्य में जो है ये हारिल शब्द है ये किसके लिए प्रयुक्त हुआ है आपको बताना है। तो क्या आंसर हो जाएगा, सभी को पता होगा, हारिल जो है एक पक्षी को बताया गया है। तो यहाँ पे तीसरे का ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, अ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, परशुराम ने लक्ष्मण को काल के वेश, काल के वश बताया क्योंकि, तो परशुराम ने लक्ष्मण को काल के वश क्यों बताया था ये हमें बताना है। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा सही सही, तो परशुराम को, परशुराम ने लक्ष्मण को काल के वश, काल के वश बताया था कि काल के वश में है तू, तो ये क्यों बताया था ये पूछा गया आपसे।
तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा? वह शिव के धनुष को छोटे मोटे धनुष के समान बता रहे थे इसलिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपका ऑप्शन नंबर ब करेक्ट हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं। यहाँ देखिए क्या पूछा गया आपसे, मुरझाकर गिर रही पत्तियां क्या संदेश दे रही हैं? तो मुरझाकर गिर रही पत्तियां, ये पत्तियां जो गिर रही हैं, ये मुरझा के गिर रही हैं, तो ये क्या संदेश दे रही हैं? इसका संदेश यानी कि मूल भाव क्या है वो हमें बताना है, संदेश बताना है। तो इस ये जो संदेश दे रही है वो क्या दे रही है? ये संदेश दे रही है मानव जीवन की क्षणिकता का, यानी कि मानव जीवन जो है क्षणों का मूल्य है केवल, मतलब कभी किसी क्षण जो है मानव जीवन जो है समाप्त हो सकता है। तो मानव जीवन की क्षणिकता का जो है ये संदेश दे रही हैं। यहाँ पे ब ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्साह किसको संबोधित गीत है? तो उत्साह जो है ये किसका संबोधन कर रहा है? तो उत्साह जो है ये बादल को संबोधित करने के लिए गाया गया गीत है। तो उत्साह किसके लिए है? बादल के लिए। तो यहाँ पे जो है अ ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आइए सातवें प्रश्न को देखते हैं। लेखिका के पिता शक की किस कारण से थे? यानी कि लेखिका के जो पिता थे वो शक करते थे, तो उसका रीजन क्या था, वो क्यों शक्की हो गए थे, क्या कारण था? तो इसका क्या आंसर बताओगे आप? अपनों के विश्वासघात के कारण लेखिका के पिता जो है शक्की हो गए थे। तो यहाँ पे अ ऑप्शन जो है आपका सातवें प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। आठवां प्रश्न, मेरी तेरी उसकी बात उपन्यास के लेखक कौन है? मेरी तेरी उसकी बात उपन्यास के लेखक कौन है? तो मेरी तेरी उसकी बात उपन्यास जो है ये उपन्यास है, ध्यान रखना। कभी कभी पूछता है कि मेरी तेरी बात ये किस विद्या की रचना है, उपन्यास है, कविता है, कहानी है, तो आपको ध्यान रखना है। तो उपन्यास के लेखक कौन है? तो ये हैं यशपाल। यशपाल जो है इस विद्या के रचनाकार हैं, ठीक है। अगला जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं, यहाँ पे देखते हैं, बाल गोविंद भगत के बेटे को मुख अग्नि किसने दी? आपको अच्छी तरह से पता है बाल गोविंद भगत के बेटे को मुख अग्नि किसने दी थी? तो आपको अच्छी तरह से पता है उसकी पोतोहू से जो है बाल गोविंद भगत ने मुख अग्नि दिलवाया था। तो मुख अग्नि किसने दी थी? पोतोहू ने। तो ऑप्शन जो आपका करेक्ट हो जाएगा नौवें प्रश्न का उत्तर। दसवां प्रश्न जो है, वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में, इसमें लंगड़ा किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? लंगड़ा किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो क्या आंसर हो जाएगा आपका? लंगड़ा जो है ये कैप्टन के लिए प्रयुक्त हुआ है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें पूछा गया है, माँ ने भोलानाथ के घाव पर क्या लगाया? माँ ने भोलानाथ के घाव पर क्या लगाया था? मरहम नहीं लगाया था, ठीक है, मरहम तो नहीं लगाया था। नीम के पत्ते का लेप भी नहीं लगाया था।
घास का लेप भी नहीं लगाया था, हल्दी पिसी हुई लगाई थी। तो द ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा कि भोलानाथ के घाव पर माँ ने पिसी हुई हल्दी लगाई थी। अब जो बारहवां और अंतिम एमसीक्यू जो है उसकी बात करते हैं, फिर खाली स्थानों की हम बात करेंगे। लेखिका ने गंगटोक को किसका शहर कहा है? लेखिका ने किसका शहर कहा है? हमने पढ़ा है अच्छी तरह से कि लेखिका ने गंगटोक को जो है मेहनतकश बादशाहों का शहर कहा है। तो यहाँ पे अ ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट जो है रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। शब्द जो किसी वस्तु, पदार्थ या तौल या माप का बोध कराते हैं वे खाली स्थान कहलाते हैं, तो वो द्रव्यवाचक संज्ञा कहलाते हैं, द्रव्यवाचक संज्ञा कहलाते हैं। अगला जो है, जहां दो वस्तुओं या व्यक्तियों की तुलना करके एक दूसरे से अधिक या कम बताया जाता है वहां पर विशेषण की खाली स्थान होती है, तो उत्तम अवस्था होती है कि उसमें हम बताते हैं कि कम कौन सा है और ज़्यादा कौन सा है, तो विशेषण की कौन सी अवस्था होगी? उत्तम अवस्था होगी, तो उत्तम अवस्था जो है इसका आंसर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, जो अवयव शब्द क्रिया की विशेषता का बोध कराते हैं उन्हें हम क्रिया विशेषण के नाम से जानते हैं। ध्यान रखना है, बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न हैं, इनको अच्छे तरीके से याद करना है आपको। पहला मॉडल पेपर जरूर देख लेना, मॉडल पेपर नंबर एक याद रखेंगे आप। मॉडल पेपर जो पहला था आपका, जो बोर्ड ने जारी किया था, वो हमने सॉल्व करा दिया है सभी विषय के, आपका हिंदी, इंग्लिश और विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, गणित और संस्कृति, ये सारे के सारे छः के छः विषय जो है हमने मॉडल पेपर जो है बोर्ड के द्वारा जारी किए गए छः के छः मॉडल पेपर को सॉल्व कर दिया है। पूरे यूट्यूब पे आप कितना भी सर्च मार लो, आपको कहीं भी किसी भी चैनल पे पूरा सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। हमारे ही चैनल पे आपको छः विषय के सॉल्यूशन आपको कंप्लीट मिलेंगे। बाकी आप कहीं भी किसी का सॉल्यूशन देखोगे तो वो या तो प्रश्न पत्र आपको दिखाएगा या फिर आपको दो चार जो एमसीक्यू जैसे ऊपर के क्वेश्चंस हैं उनको बता देगा, बाकी कुछ नहीं बताएगा कोई भी, क्योंकि कोई सॉल्व करना ही नहीं चाहता है, बताना ही नहीं चाहता आप लोगों को। इसलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिए और देखते जाइए। आपको ज़्यादा बुक को छांटने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस पढ़ने की ज़रूरत है, जो कि मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। जितना जल्दी जल्दी पढ़ेंगे उतनी जल्दी जल्दी मैं आपको पेपर्स देता रहूँगा। अगला जो क्वेश्चन है, हिंदी के प्रचलित उपसर्गों को मुख्य खालिस्तान भागों में बांटा जाता है। तो हिंदी के प्रचलित जितने भी उपसर्ग है उसको चार भागों में बांटा जाता है, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं, जहां पर विसर्ग का लोप होकर उसके स्थान पर नया वर्ण आ जाता है उसे खाली स्थान कहते हैं, तो उसको हम विसर्ग संधि के नाम से जानते हैं, ठीक है। और अगला जो क्वेश्चन है, द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान तथा उनके बीच में खाली स्थान शब्द का लोप हो जाता है, तो उनके बीच में जो है और या का शब्द का लोप होता है, या तो और लिख सकते हो आप इसमें आंसर में, या फिर आप या लिख सकते हो, दोनों ही आंसर आपके सही हो जाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपठित गद्यांश की तरफ। दूसरा क्वेश्चन जो, तीसरा क्वेश्चन जो बनेगा आपका खाली स्थान के बाद में, वो अपठित रहेगा आपका।
और यहाँ पर जो अपठित गद्यांश दिया गया है इसको ध्यान से समझिएगा। अनुशासन ही वह कुंजी है जिससे हम जीवन का विकास कर पाते हैं तथा सफलता के अनेक चरण छूते हैं। यदि हम देखें तो समूची प्रकृति भी एक अनुशासन में बंधी हुई है। सूर्य का नित्य प्रति एक ही दिशा में उगना तथा उसी तरह अस्त होना अनुशासन के ही प्रमाण है। चंद्रमा, तारे, बादल सबका अपना अनुशासन है। जब किसी का अनुशासन भंग होता है तब कुछ अप्रतीक्षित तथा विध्वंसकारी घटनाएं घटित होती हैं। समुद्र में ज्वार भाटा आने पर भी समुद्र मर्यादित रहता है, यानी कि समुद्र में चाहे कितनी भी लहरें बहुत ज़्यादा आए लेकिन वो समुद्र जो है किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता, मर्यादित रहता है। एक निश्चित गति से पृथ्वी पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना या अनेक उपग्रहों का अपनी गति से गतिमान रहना उसके अनुशासन का ही परिचायक है, यानी कि आपको बताता है कि वो भी अनुशासन में है। ठीक इसी प्रकार विद्यार्थी के जीवन में भी अनुशासन का अत्यधिक महत्व है। विद्यार्थी जीवन व्यक्ति के सघन साधना का काल है जिसमें वह स्वयं का शारीरिक, मानसिक तथा रचनात्मक निर्माण करता है। अनुशासन दो प्रकार का होता है, पहला आत्मानुशासन और दूसरा बाह्यानुशासन। आत्मानुशासन की प्रेरणा विद्यार्थी के जीवन निर्माण की पहली सीढ़ी है। दूसरी ओर बाह्य अनुशासन स्वयं के अलावा किसी दूसरे व्यक्ति के दबाव होने तथा उसके अधिकारों के कारण माना जाने वाला अनुशासन है, जो कि हम किसी जैसे अपने माता-पिता के या हेडमास्टर की या टीचर की बातें मानते हैं। क्योंकि विद्यालय में शिक्षा ग्रहण करने की अवस्था में बालक का निर्माण सीखने की प्रक्रिया में होता है, इसलिए इस अवस्था में जो वह सीखता है वे उसके जीवन के स्थायी मूल्य बन जाते हैं। अब यहाँ पे छह क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे। पहला है प्रस्तुत गद्यांश का शीर्षक बताना है। दूसरा है अनुशासन कितने प्रकार का होता है, अभी भी हमने बताया, पहला आत्मानुशासन, दूसरा बाह्य अनुशासन। नेक्स्ट जो है व्यक्ति के जीवन का सघन साधना काल किसे बताया गया है, तो व्यक्ति के जीवन का सघन साधना काल अभी अभी हमने देखा विद्यार्थी जीवन बताया गया है। अनुशासन के कौन कौन से प्रमाण हैं, बालक के जीवन में स्थायी मूल्य कहाँ बनते हैं, पतन शब्द का विपरीत अच्छा विपरीतार्थक शब्द जो है गद्यांश से छांट के लिखना है। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करें अनुशासन, जो इस गद्यांश का हमने शीर्षक देखा वो हो जाएगा अनुशासन का महत्व या अनुशासन की उपयोगिता या विद्यार्थी जीवन में अनुशासन, ठीक है। तो ये भी हम लिख सकते हैं। अनुशासन कितने प्रकार के होते हैं, तो अनुशासन जो है आत्म अनुशासन होता है और बाह्य अनुशासन दो प्रकार के होते हैं, जो कि हमने गद्यांश में पढ़ा है अभी अभी। इसके अलावा व्यक्ति के जीवन का सघन साधना काल किसे बताया है, तो हमने बताया था विद्यार्थी जीवन ही व्यक्ति के जीवन का सघन साधना काल है, अभी अभी हमने ऊपर पढ़ा था, ठीक है। यहाँ पे विद्यार्थी जीवन व्यक्ति के सघन साधना काल का साधना का काल है, क्या है विद्यार्थी जीवन, तो यही हमें आंसर लिखना था। विद्यार्थी जीवन जो है व्यक्ति के जीवन का सघन साधना काल है। अनुशासन के कौन कौन से प्रमाण हैं, तो अभी हमने देखा था सूर्य, चंद्रमा, तारे सारे के सारे जो है अनुशासन के प्रमाण हैं, तो ये सारे के सारे जो है हम बता सकते हैं। उसके बाद में बालक के जीवन में स्थायी मूल्य कहाँ बनते हैं? तो अभी अभी हमने बताया कि विद्यालय में जो है बालक के जीवन के स्थायी मूल्य बनते हैं। और पतन शब्द का जो विपरीतार्थी शब्द होगा, यानी पतन मतलब जो है खत्म होना, और विकास जो है इसका उल्टा शब्द हो जाएगा, विपरीत शब्द हो जाएगा। पतन मतलब समाप्ति और विकास मतलब उत्पत्ति। तो यहाँ पे विकास जो है यहाँ पर हम बोलेंगे गद्यांश से लिखना है हमारे को ये आंसर। अगला जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं। यहाँ पे अपठित जो है आपको क्या मिलेगा? पद्यांश मिलेगा। एक गद्यांश मिलेगा, एक पद्यांश मिलेगा। इस समाधि में छिपी हुई है एक राह की डोरी ढेरी। ये आपका जो है पूरा का पूरा झांसी रानी के बारे में जो है छोटा सा एक कविता दिया गया है। आ, आपने पढ़ी नहीं होगी कभी, और इसको पढ़ने के बाद जो है प्रश्नों के उत्तर देना है, तो ये पूरा का पूरा आप पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे सबसे पहले प्रस्तुत गद्यांश का शीर्षक क्या होगा? रानी की समाधि को किसका प्रतीक बताया गया है? तो प्रस्तुत गद्यांश का उचित शीर्षक हम बता सकते हैं झांसी की रानी की समाधि या लक्ष्मीबाई की समाधि का महत्व। रानी की समाधि को किसका प्रतीक बताया गया है? तो स्वतंत्रता एवं वीरता का प्रतीक बताया गया है। गद्यांश में इसका उत्तर है, पद्यांश में। और वीरों का मान सम्मान कब बढ़ जाता है? जब वो युद्ध में प्राणों की आहुति देने के लिए बढ़ जाते हैं, ठीक है। समाधि में किसकी राख की ढेरी छिपाई छिपी हुई है और उसकी क्या विशेषता है? तो समाधि में जो है लक्ष्मी बाई की राख की ढेरी छिपी हुई थी और इसमें मर्दानी वीरता, वीर बाला, स्वतंत्रता स्वतंत्रता की और आशा की किरण आदि की विशेषताएं जो है बताई गई हैं। रानी से अधिक समाधि को प्रिय क्यों कहा गया है? रानी से अधिक समाधि को प्रिय क्यों कहा गया है कि रानी, भाई तुम रानी, मैं तो रानी नहीं, मैं तो समाधि को प्रिय मानती हूँ, क्योंकि उसमें स्वतंत्रता की आशा की चिंगारियां विद्यमान हैं। और रानी की समाधि से सुंदर अन्य समाधियों के गुण कौन गाते हैं? तो आंसर हो जाएगा रानी की समाधि के सुन, रानी के समाधि से सुंदर अन्य समाधियों के गुण जो है रात्रि में क्षुद्र जीव जंतु गाते हैं, ये पैराग्राफ में लिखा हुआ है। अगला जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं। यहाँ पर आपका खंड ब शुरू होता है। इसमें आपको जो उत्तर देने हैं और उत्तर कुछ इस प्रकार से देना है जैसे मैंने यहाँ पे दिया हुआ है आपको। तो देखिए सबसे पहले उत्तरों को देख लेते हैं। यहाँ पर है मजहब के प्रति समर्प समर्पित बिस्मिल्लाह खां काशी से बाहर होने पर बाबा शिवनाथ के प्रति अपनी श्रद्धा किस प्रकार व्यक्त करते थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा मजहब मजहब के प्रति समर्पित बिस्मिल्लाह खां काशी से बाहर होने पर बाबा विश्वनाथ व बालाजी के मंदिर की दिशा की ओर मुंह करके बैठते थे और कुछ क्षण के लिए वे उसी ओर शहनाई को घुमाकर बजाते थे। इस तरह वे शहनाई वादन के माध्यम से अपनी आस्था और श्रद्धा को प्रकट करते थे। अगला जो प्रश्न हो जाएगा उसकी बात करते हैं। इसमें पूछा गया लेखक किस बात से भयभीत है?
आप उसके भय को दूर करने के लिए क्या सुझाव देना उचित समझेंगे? तो लेखक जो है बढ़ती हुई असंस्कृति की नवीन भावना, यानी कि जो भावना बढ़ रही है, बढ़ रही है असंस्कृति की, उस भावना से भयभीत है, क्योंकि इससे जो है मानव संस्कृति का घोर अनर्थ हो जाएगा। और इस स्थिति में उसके भय को दूर करने का सुझाव यह है कि हमारा वैज्ञानिक विकास कल्याणकारी भावना कर लेकर हो और प्राप्त उपलब्धियों का उपयोग स्वार्थ से ऊपर उठकर हो, जिसमें परोपकार की भावना विद्यमान हो। तो यहाँ पे हमें सुझाव भी देना है। फसल कविता का प्रतिपाद्य लिखना है। तो फसल कविता में कवि ने बतलाया है कि फसल अनेक सामूहिक प्रयासों की सुखद परिणति है, यानी कि परिणाम है। इसमें अनेक प्राकृतिक स्रोत और मानव श्रम सम्मिलित प्रयास के रूप में जो है समाहित है, यानी कि प्रकृति भी साथ देती है, साथ साथ मानव श्रम भी है, बरसात है, मिट्टी है, सब कुछ समाहित है। इसके समुचित सहयोग से ही फसल उगती और बढ़ती है। तो यही हमें प्रतिपाद्य इसका बताना था। अगला जो प्रश्न है आठवां, इसमें बात करें तो क्रोध पर विनय और व्यंग का अलग अलग प्रभाव कैसे पड़ता है। क्रोध पर विनय और व्यंग का, अगर हम क्रोधित हैं तो हम उनसे अगर विनय आराम से बात करें तो, और उसको ऊपर व्यंग करें तो कैसे अलग अलग प्रभाव पड़ता है। राम लक्ष्मण परशुराम संवाद के आधार पर बताना है। तो विनय क्रोध को शांत करता है, यानी कि हम जब प्यार से बात करते हैं तो हमारा क्रोध जो है शांत होता है, जबकि व्यंग क्रोध को भड़काता है। हम जैसे ही ताना देंगे, व्यंग करेंगे तो क्रोध जो है भड़क जाएगा। लक्ष्मण परशुराम के प्रति जैसे जैसे व्यंगपूर्ण कथन करते हैं वैसे वैसे परशुराम का क्रोध बढ़ता जाता है। इसके विपरीत श्री राम की विनयपूर्ण वाणी उनके क्रोध को शांत कर देती है। तो हमने इसको अपने संवाद के आधार पर जो है स्पष्ट करा है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। महतारी के हाथ से खाने पर बच्चों का पेट भी भरता है, ऐसा क्यों कहा गया है? माता का आंचल अध्याय के आधार पर संक्षेप में बताना है। तो महतारी यानी माँ खेल खेल में कहानियां सुनाकर बड़े ही प्यार से बच्चों का ध्यान खाने पर से हटा देती है और खेल में लगा देती है, और इस बीच उनको बीच बीच में मुंह में मुंह में कौर देती रहती है, यानी कि खाना देती रहती है। और यह कार्य माँ ही कर सकती है, पिता नहीं, इसलिए ऐसा कहा गया है। ये हमारा उत्तर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं। यदि आप इस PDF को प्राप्त करना चाहते हैं तो लास्ट में इसके वीडियो के लास्ट में जो आपको इंस्ट्रक्शंस मिल जाएंगे कैसे आप PDF ले सकते हैं, अगर लेना चाहें तो। अदर अदरवाइज आप यहाँ से भी उत्तर उतार सकते हैं। दसवां जो प्रश्न है, नार्गे ने धर्मचक्र की क्या विशेषताएं बताई? साना साना हाथ जोड़ी अध्याय के आधार पर बताना है। लेखिका पूर्वोत्तर भारत के सिक्किम राज्य की राजधानी गंगटोक गई थी। वहां पर एक कुटिया में घूमता चक्र देखा, जो घूम रहा था चक्र, ठीक है। पूछने पर नार्गे ने बताया कि यह धर्म चक्र है, यानी कि प्रेयर व्हील है, इसको घुमाने से सारे पाप धुल जाते हैं, ठीक है। तो यही इसकी विशेषता जो है नार्गे ने धर्म चक्र की बताई थी।
अगला जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं। यहाँ पूछा गया है सब कुछ होम कर देना, मुहावरे का अर्थ बताते हुए वाक्य का प्रयोग हमें करना है। तो सब कुछ होम कर देना यानी कि सर्वस्व बलिदान कर देना, सब कुछ अपना निछावर कर देना, बलिदान कर देना। वाक्य प्रयोग जैसे हम कर सकते हैं, देशभक्तों ने देश की आज़ादी के लिए अपना सब कुछ होम कर दिया, यानी कि सब कुछ निछावर कर दिया, बलिदान कर दिया। अगला जो प्रश्न है उसकी बात करेंगे। खंड स जो है आपका, यहाँ पर पठित पद्यांश आएगा, ठीक है, पठित एक पद्यांश होगा, एक गद्यांश होगा। तो पठा हुआ मतलब आपका पढ़ा हुआ आएगा ये सारा। पठित जो है यहाँ पे अब क्या है, ये आपका गद्यांश है, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर जब रगों में लहू की जगह लावा बहता है तो सारे निषेध, सारी वर्जनाएं और सारा भय कैसे ध्वस्त हो जाता है, यह तभी जाना और अपने क्रोध से सबको थरथरा देने वाले पिताजी से टक्कर लेने का जो सिलसिला तब शुरू हुआ था। इस तरह से ये आप समझ गए होंगे कि कौन से पार्ट से लिया गया है। अच्छी बात यह है कि इस बार आपका जो है सप्रसंग व्याख्या नहीं आएगी। सबसे अच्छी बात है इस बार आपकी सप्रसंग व्याख्या नहीं आएगी, केवल प्रश्न उत्तर आएंगे। तो सप्रसंग व्याख्या नहीं आएगी तो बहुत अच्छा है, क्योंकि कविता के सप्रसंग व्याख्या व्याख्या लिखना या किसी गद्यांश के सप्रसंग व्याख्या लिखना में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है और वहाँ पे सबसे ज़्यादा नंबर कटते हैं। इस बार ऐसा नहीं होगा। इसमें भी आपको अथवा पार्ट मिलेगा। खंड स में जैसे बारहवां क्वेश्चन हम देख रहे हैं तो देखो बारहवां क्वेश्चन में ये आपका हो गया। बारहवें में पहला ये आपको गद्यांश दिखाई दे रहा है, इसमें ये चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये चार अंकीय प्रश्न है, ध्यान रखना है आपको। यहाँ पे चार प्रश्न पूछे जाएंगे। जब रगों में लहू की जगह लावा बहता है तो क्या परिणाम निकलते हैं, ये हमें बताना है। राजेंद्र से शादी तक क्या चलता रहा, ये हमें बताना है। इसके बाद तीसरा जो प्रश्न है, लेखिका के पिताजी की सबसे बड़ी दुर्बलता किसे कहा गया है और पिताजी ने जीवन का मूल्य केंद्र किसे कहा है। तो यहाँ पर सब इसमें फिर अथवा पार्ट भी आपको देखने को मिलेगा, अथवा पार्ट भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये चार प्रश्न आपको उत्तर देने हैं इस पहले वाले पैराग्राफ के, जो उत्तर मैं अभी बताऊंगा आपको, या फिर आप अथवा वाला भी कर सकते हो। अथवा वाला आषाढ़ की रिमझिम है, ये वाला है, और इसमें भी चार प्रश्न पूछा गया। गद्यांश में कौन सी मास का चित्रण किया गया है, समूचा गांव कब खेतों में उतर जाता है, आषाढ़ की रिमझिम में बच्चे क्या प्रतिक्रिया करते हैं, और भगत जी खेत में रोपनी के साथ क्या-क्या कर रहे हैं। तो ये आपके चार प्रश्न इस गद्यांश से हैं। या तो आपको ये गद्यांश का उत्तर देना है या फिर आपको इस गद्यांश का उत्तर देना है, दोनों में से कोई भी दीजिए, और मैंने सारे दे रखे हैं। सबसे पहले ऊपर वाले गद्यांश का उत्तर जो है मैंने चार लाइनों में दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये चारों लाइनों में उत्तर दे दिया गया है, बताने की मुझे आवश्यकता नहीं है, आप आराम से पढ़ सकते हैं। और इसी का जो अथवा वाला पार्ट था जो अभी अभी हमने देखा ये वाला चारों प्रश्न, इसके उत्तर जो है मैंने यहाँ पे दे दिए हैं। ठीक है, ये चारों प्रश्न के उत्तर यहाँ पे दे दिए हैं। इसके बाद आपको देखो मैंने बताया था कि पहले तो गद्यांश आएगा, फिर आएगा आपका पद्यांश। पद्यांश मतलब कविता। तो ये कविता जो आएगी ये भी आपकी पढ़ी हुई होगी।
ठीक है, ये भी चार अंक की ही आएगी, यानी चार चार प्रश्न इसमें भी पूछे जाएंगे आपसे। जैसा कि मॉडल पेपर एक जो बोर्ड ने दिया था, जिसको मैंने सॉल्व करवाया था, उसमें जैसा पैटर्न है, जो चीज़ है वो का वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ठीक है, तो गोपियों ने उद्धव को बड़भागी क्यों कहा है? ज्यों जल माह तेल की गगरी बूंद न ताको लागी, पंक्ति का आशय स्पष्ट करना है। गोपियों ने स्वयं को अबला क्यों कहा है और पागी शब्द का अर्थ क्या है, आपको ये बताना है। अब अगला जो प्रश्न इसमें है, इसमें भी अथवा मैं आपको देखने को मिलेगा, इस अथवा प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। ठीक है, उज्जवल गाथा कैसे गाऊं मधुर चांदनी रातों की, ये वाला है आपका। ठीक है, ये इसको जब दिया गया है तो इसके प्रश्न कुछ इस तरह से हैं। इसमें पूछा गया है कवि किसकी गाथा गाने में स्वयं को असमर्थ पा रहा है। दूसरा जो है कवि को कौन सा सुख नहीं मिला। तीसरा है उज्जवल गाथा कैसे गाऊं मधुर चांदनी रातों की, पंक्ति का आशय आपको स्पष्ट कर देना है और खिलखिलाकर हंसते होने वाली बातों का अर्थ आपको बताना है। तो चार यहाँ पे भी आपको प्रश्न दिए गए हैं और चारों के उत्तर आपको देने हैं। अगर देखें तो हम इन प्रश्नों के उत्तर को यहाँ पर देख सकते हैं, समझ भी सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो, मैं आपको दिखा देता हूँ। पहला जो प्रश्न है आपका ऊपर वाले पैराग्राफ का, ठीक है, गोपियों वाला। तो ये गोपियों वाले जो चार प्रश्न हैं इसके उत्तर की बात करें तो सबसे पहले गोपियों वाले चार प्रश्नों के उत्तर मैंने यहाँ पे दिए हुए हैं, देख रहे हो आप। गोपियाँ व्यंग में उद्धव को बड़भागी क्यों कहती हैं, वो वाला उत्तर था आपका, ठीक है। और जो है हम कह रहे हैं कि इसमें जो तेल की गगरी जो है वो कहाँ पर जब पानी में डालते हैं तो उस पर कोई भी बूंद की गगरी जो है ठहरती नहीं है। तो उद्धव तुम तो कृष्ण के साथ रहते थे, तो तुम्हारे ऊपर कृष्ण का जादू क्यों नहीं चला, उनसे प्रेम क्यों नहीं हुआ, ठीक है, ये चीज़ इसमें बोली गई है। तो ये चार प्रश्नों का उत्तर हो गए। पागी शब्द का अर्थ क्या होता है, मोहित होना या फिर लिपटी हुई। इसमें जो अथवा पार्ट है जिसमें ये चार प्रश्न पूछे गए हैं, ये चार जो प्रश्न पूछे गए हैं अथवा वाले, इसका भी उत्तर मैंने दिया हुआ है। अथवा पार्ट का उत्तर यहाँ पर आपको नीचे मिल जाएगा, ये अथवा पार्ट का उत्तर है चारों, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। तो यहाँ पर जो है नेताजी का चश्मा पाठ के आधार पर बताइए कि, अब यहाँ पे जो प्रश्न है ये तीन अंकीय प्रश्न है, ध्यान रखना है आपको। नेताजी के चश्मा पाठ के आधार पर बताइए कि सेनानी ना होते हुए भी चश्मे वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे। इसी में अथवा पाठ भी मिलेगा आपको, अगर आप ऊपर वाला नहीं तो ये नीचे वाला कर सकते हैं। नाना साहब ने अपने खानदानी रईस होने का, सॉरी नाना नहीं, नवाब साहब ने अपने खानदानी रईस होने का भाव किस प्रकार प्रकट किया। न लखनवी अंदाज जो आपका पाठ है उस पर व्यंग लेख के आधार पर जो है आपको लिखना है। सबसे पहले नेताजी का चश्मा के पाठ के आधार पर अगर हम बताते हैं तो सेनानी ना न होते हुए भी चश्मे वाले को लोग कैप्टन इसलिए कहते थे क्योंकि उसके मन में देशभक्ति की पवित्र भावना जो है थी या फिर भावना प्रबल थी। वह चश्मे वाला ना तो सेनानी था और ना नेताजी का साथी था, फिर भी वह नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जो है क्या करता था, बहुत सम्मान करता था। वह सुभाष चंद्र की बिना चश्मे वाली मूर्ति देख करके जो आहत था, मतलब उसको दुख होता था, इसलिए वह अपनी ओर से नेताजी की मूर्ति पर चश्मा लगाता था। यह देशभक्तों के प्रति उसके आदर, प्रेम और समर्पण को दर्शाता है। इसकी, इसी भावना को देखकर लोग उसे सुभाष चंद्र का साथी या सेना का कैप्टन कहकर पुकारते थे या कैप्टन कह के पुकारते थे। अब नवाब साहब ने अपने खानदानी रईस होने का भाव किस प्रकार प्रकट किया, ये हम बताएंगे लखनवी अंदाज पाठ के आधार पर। तो यहाँ पर देखिए, नवाब साहब सीट पर पालथी मारकर आराम से बैठे थे। सामने तौलिए पर कच्चे ताजे खीरे रखे थे। उन्होंने खीरों को उठाया और लोटे के पानी से उसको धोया, फिर उन्हें पोंछा, जेब से चाकू निकाला, पहले खीरों के दोनों सिरों को काटा और गोद कर खीरों का झाग बाहर निकाला, ठीक है, या घिस करके आप बोल सकते हो। फिर खीरों को सावधानी पूर्वक छील कर और काट कर करीने से सजाया, यानी कि बहुत अच्छे तरीके से सजाया। वे खीरों पर नमक मिर्च बुरक कर उन्हें सूंघ कर उसका रस स्वाद, यानी उसका रस स्वाद ले रहे थे, करके एक एक करके खिड़की से बाहर फेंकते गए। इस प्रकार नवाब साहब ने जो है खानदानी रईस होने का भाव जो है प्रकट किया। जो कि खीरा खाना चाहिए था, वो सोच रहे थे कि मेरे लिए तो ये खीरा कुछ भी नहीं है, मैं तो सूंघ कर ही काम चला लूंगा, मैं खानदानी रईस हूँ, ऐसा कुछ। पंद्रह जो प्रश्न है, फसल को हाथों का स्पर्श की गरिमा और महिमा कहकर कवि क्या व्यक्त करना चाहता है, इसी में अथवा पाठ भी आपको दिया गया है। संगतकार के माध्यम से कवि किस प्रकार के व्यक्तियों की ओर संकेत करना चाह रहा है, ठीक है, तो ये दोनों प्रश्न हैं। तो यहाँ पर पहला जो है फसल वाला, तो फसल की बात करते हैं। देखो, इससे कवि यह व्यक्त करना चाहता है कि फसल को उगाने में मानव के हाथों का स्नेहशील श्रम लगा होता है, क्योंकि जब किसान और मजदूर अपने हाथों से श्रम करके फसल को उगाते और बढ़ाते हैं तभी फसल तैयार होती है। फसल का फलना फूलना ही किसानों के श्रम की गरिमा और महिमा है। इसके कारण जो है फसलें बढ़ करके तैयार होती है। तो यही है फसल को हाथों के स्पर्श और गरिमा की महिमा कहकर कवि यही व्यक्त करना चाहता है। संगतकार के माध्यम से कवि किस प्रकार के व्यक्तियों की ओर संकेत करना चाहता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा, संगतकार के माध्यम से कवि उन व्यक्तियों की ओर संकेत करना चाहता है जो दूसरों की सफलता की पृष्ठभूमि में रहकर अपनी महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करते हैं। यानी संगतकार क्या होता है, जो गायक, मेन गायक होता है, उसके पीछे बैठ करके जो साथ देते हैं। आपने कव्वालियाँ देखी होंगी, भजन कीर्तन देखे होंगे, तो भजन तो कोई एक ही गाता है, लेकिन बाद में अगल बगल के जो पीछे बैठे हुए हैं लोग वो साथ देते हैं, तो वही संगतकार होते हैं, साथ बैठ करके साथ देने वाले। योग्य एवं प्रतिभा संपन्न होने पर भी वे स्वयं को महत्व न देकर मुख्य व्यक्ति या मुख्य कलाकार या मुख्य गायक के महत्व को बढ़ाने हेतु सहायक के रूप में अपनी भूमिका निभाना अपना धर्म समझते हैं। तो ये जो है संदेश कवि जो है बताना चाहता है, किसके संगतकार के माध्यम से कवि जो है किस प्रकार के व्यक्तियों को बताना चाहता है, ये आपने बता दिया। अब खंड द जो शुरू होता है इसकी बात करते हैं। खंड द जो है चार अंकीय प्रश्नों का शुरू होगा, इसमें भी आपको अथवा देखने को मिलने वाला है। पहला जो है, कवि मंगलेश डबरवाल का जो है जीवन परिचय संक्षेप में लिखना है, या फिर राम वृक्ष बेनपुरी का जीवन परिचय और कृतित्व परिचय संक्षेप में लिखना है। तो दोनों में से कोई एक ही करना है आपको। मैंने मंग, मंगेश डगराल का भी दे रखा है यहाँ पे, ठीक है, मंगेश डबराल का हो जाएगा जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, पूरा पढ़ लेना, बहुत आसान शब्दों में है। इसके अथवा में जो है राम वृक्ष बेनपुरी, इसको भी छोड़ा नहीं है, कोई प्रश्न छोड़ा नहीं गया है, हर प्रश्न का उत्तर आपको दिया गया है, तो आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। सत्रहवां क्वेश्चन है, माता का आंचल पाठ में भोलानाथ द्वारा चूहे के बिल में पानी डालना बच्चों की किस मनोवृत्ति को प्रकट करता है, क्या यह उचित है? अथवा पाठ भी पूछा गया है। लेखक के अनुसार प्रत्यक्ष अनुभव की अपेक्षा अनुभूति उनके लेखन में कहीं अधिक मदद करती है, क्यों, ये आपको बताना है। सबसे पहले मैं बता दूं कि सैंपल पेपर नंबर एक यानी कि मॉडल पेपर नंबर जो एक है उसको ज़रूर पढ़ लेना भैया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके अलावा मैंने ये ऐसा नहीं है कि 2024 का ही मॉडल पेपर आपको सॉल्व करवाया, 2024 का, 2023 का भी मॉडल पेपर हमने सॉल्व करवाया पूरे सब्जेक्ट का, 2022 का भी मॉडल पेपर हमने पूरा सब्जेक्ट का सॉल्व करवा रखा है, 2021 का उस समय तो आपका सिलेबस सही नहीं था क्योंकि वो आपका Rajasthan Board का, अब तो एन सी ई आर टी के है तीन साल से, तो 2022 का, 2023 का, 2024 के सारे मॉडल पेपर्स पूरे सॉल्यूशन के साथ उपलब्ध है, आप सभी को देख सकते हैं। किसी का भी PDF चाहिए तो आप PDF भी डिमांड कर सकते हैं। उसके लिए जो है वीडियो के अंत तक आपको वीडियो के जाना होगा, कैसे PDF प्राप्त करेंगे वो सारे निर्देश मैंने नीचे दे रखे हैं। तो यहाँ पर जो आपका पहला क्वेश्चन है, माता के आंचल के आंचल जो पाठ है आपका, तो इसमें जो भोलानाथ द्वारा चूहे के बिल में पानी डालना किस मनोवृत्ति को दर्शाता है, साथ ही साथ क्या ये उचित है, ये हम बता सकते हैं। तो माता का आंचल पाठ में भोलानाथ द्वारा चूहे के बिल में पानी डालना बच्चों की पशु पक्षियों के प्रति शरारती मनोवृत्ति या प्रवृत्ति को दर्शाता है, जो प्रकृति के लिए उचित नहीं है। यदि पशु पक्षी नहीं रहेंगे तो पर्यावरण का संतुलन बिगड़ जाएगा। पशु पक्षियों से छेड़खानी करने पर वे हमें नुकसान भी पहुंचा सकते हैं। इसलिए बच्चों को विद्यालय स्तर पर पशु पक्षियों के संरक्षण का महत्व समझाना चाहिए और बच्चों को पशु पक्षियों से दूर रहकर खेल खेलने की शिक्षा देनी चाहिए। यही चीज़ हमें इस पाठ के आधार पर जो है समझ में आता है, ठीक है। और ये उचित नहीं माना जाएगा क्योंकि पशु पक्षी जो है पर्यावरण के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। हर चीज़ जो है आप जानते हो खाद्य श्रृंखला के रूप में जुड़े हुई है, एक चीज़ मर जाएगा तो दूसरे की संख्या बढ़ जाएगी। समझ में आ रहा है आपको? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें अथवा में है, लेखक के अनुसार प्रत्यक्ष अनुभव की अपेक्षा अनुभूति उनके लेखक लेखन में कहीं अधिक मदद करती है, क्योंकि अनुभूति देखो प्रत्यक्ष अनुभव और की अपेक्षा जो अनुभव अनुभव करते हैं, देखो अनुभूति एक एक प्रत्यक्ष अनुभव है, एक अनुभूति है। अनुभूति बहुत आंतरिक होती है, ठीक है। तो यही हमें इसमें समझाना है कि क्यों करती है ऐसा मदद। तो यहाँ पे हम आंसर लिख सकते हैं।
लेखक विज्ञान का विद्यार्थी था, अतः जब हिरोशिमा पर बम गिराया गया तो उसके परवर्ती प्रभाव का विवरण पढ़कर उसके मन में जो है विज्ञान के दुरुपयोग के प्रति विद्रोह भाव जागा और उसने अपने लेख में लिखा कि अनुभूति स्तर पर जो विश्व व्यवस्था होती है वो बौद्धिक बौद्धिक पकड़ अथवा विज्ञान के सैद्धांतिक ज्ञान से अलग होती है। यही आंसर हमें लिखना है, ध्यान रखना है इस आंसर को थोड़ा ढंग से आपको याद करना है, ठीक है। आगे जो है आपको निम्नलिखित बहुत सारे विषय मिलेंगे, जैसे कि चुनाव का दृश्य, इसमें प्रस्तावना, लोकतंत्र में चुनाव की भूमिका क्या होती है, चुनाव के दिनों में दिखाई देने वाला दृश्य कैसा होता है, मतदान केंद्र का दृश्य और राजनीतिक दल और उपसंहार करके जो है आपको ये चुनाव का दृश्य निबंध पे जो है आपको लिखना है। छः अंकीय निबंध रहेगा आपका, ये ध्यान रखना है कि छः अंक का प्रश्न रहेगा आपका निबंध वाला। और या फिर आप राजस्थान में बढ़ता जल संकट, मैंने आपका जो मॉडल पेपर है जो सॉल्व करवाया है उसमें बहुत सारे मैंने इनके करवा रखे हैं आंसर्स, वो भी देख लेना। दूसरा राजस्थान का जल संकट और जो मॉडल पेपर दूंगा उसमें भी करवाऊंगा बाकी सारे। और मोबाइल फ़ोन छात्र के लिए वरदान या अभिशाप, यदि मैं भारत का प्रधानमंत्री होता। चुनाव का एक दृश्य के बारे में जो है मैंने प्रस्तावना, लोकतंत्र में चुनाव की भूमिका, चुनाव के दिनों में दिखाई देने वाला दृश्य और मतदान केंद्र का दृश्य और राजनीतिक दल और उपसंहार, इन सभी बिंदुओं को लेकर के जो है मैंने इसका निबंध लिखा है। बाकी तो निबंध मैंने और भी दे रखे हैं आपको, ये सारे के सारे निबंध जो है मैंने करवा रखे हैं। चुनाव का दृश्य निबंध जो बाकी था तो इसमें दे दिया मैंने। उसके अलावा राजस्थान में बढ़ता जल संकट ये करवा रखा है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन ये भी करा रखा है, यदि मैं भारत का प्रधानमंत्री होता ये भी करा रखा है। और आने वाले वीडियोज़ में इनमें से कोई भी अलग होगा तो मैं करवाता रहूँगा, सारे वीडियोज़ में करवाता रहूँगा। तो प्रस्तावना ले लेंगे, सबसे पहले प्रस्तावना की बात हो जाएगी, फिर लोकतंत्र में चुनाव की भूमिका क्या होती है, फिर उसके बाद में चुनाव के दिनों में दिखाई देने वाला दृश्य कैसा होगा और मतदान केंद्र का दृश्य और राजनीतिक दल के बारे में समझा देंगे, और फिर लास्ट में उपसंहार लिखते हुए हम अपनी इस पूरे निबंध लेखन को समाप्त कर देंगे। और बाकी के जो मैंने आपको बताया अभी अभी कि जो ये बचे हुए हैं, जैसे मैं भारत का प्रधानमंत्री होता है, मोबाइल फ़ोन वाला, राजस्थान में बढ़ता जल संकट, इन सभी के बारे में अलग अलग वीडियो में बताया हुआ है। मॉडल पेपर देखोगे तो उसमें अलग मिल जाएगा आपको, है ये सेकंड मॉडल पेपर देखो तो उसमें मिल जाएगा, तो सभी तरह के मिल जाएंगे और आपको एक ही करना है और वो जो है मैं दे रहा हूँ उनमें से आएगा। उन्नीसवां जो प्रश्न है, स्वयं को रजनीश निवासी रतलाम मानकर अपने क्षेत्र के विद्युत अभियंता को बोर्ड परीक्षा की तैयारी के लिए विद्युत आपूर्ति नियमित एवं पर्याप्त रूप से करवाने हेतु अनुरोध पत्र लिखना है आपको। अथवा मैं आपको फिर से मिलेगा क्वेश्चन, ये चार अंकीय प्रश्न रहेगा, ये ध्यान रखना है आपको। स्वयं को बापू नगर निवासी हिमांशु मानकर शैक्षिक भ्रमण का वर्णन करते हुए अपने मित्र प्रियांशु को एक पत्र लिखना है। सबसे पहले हम बता देंगे, क्योंकि हम यहाँ पे पत्र लिख रहे हैं, किसको लिख रहे हैं, अनुरोध करने के लिए पत्र लिख रहे हैं, अभियंता स्वयं को रजनीश निवासी रतलाम मान करके, ठीक है। तो आप जो है अपना रजनीश निवासी रतलाम तो नीचे आप बता दोगे, ठीक है।
यहाँ पे आप जो है, क्योंकि यहाँ पे अनुरोध पत्र लिख रहे हो तो सेवा में विद्युत अभियंता महोदय, विद्युत कार्यालय रतलाम, क्योंकि आप रतलाम के निवासी हो तो रतलाम वाले को लिखोगे, ऐसा तो नहीं है जयपुर वाले को लिखोगे। दिनांक उसके बाद डाल दोगे, दिनांक डालने के बाद में विषय जरूर डालोगे, बोर्ड परीक्षा की तैयारी के लिए विद्युत आपूर्ति नियमित करवाने के संबंध में। और इसके बाद मान्यवर महोदय करते हुए उपयुक्त विषय क्रम में निवेदन है कि हमारे क्षेत्र में बिजली की अनियमितता के कारण बहुत परेशानी हो रही है। अब अगले माह से हमारे बोर्ड परीक्षा प्रारंभ हो रही है। हमारी वर्ष भर की मेहनत इन्हीं दिनों की पढ़ाई पर निर्भर है। इन दिनों बिजली बहुत बार गुल हो जाती है, इस कारण हमारी पढ़ाई जो है बाधित हो रही है। अतः परीक्षा अवधि नज़दीक होने के कारण परीक्षा तैयारी को ध्यान में रखते हुए बिजली की आपूर्ति नियमित रूप से करवाने की कृपा करें, जिससे कि हमारा भविष्य उज्ज्वल उज्ज्वलमय हो सके। धन्यवाद करते हुए प्रार्थी अपना नाम लिख देंगे और अपना समाप्ति का घोषणा कर देंगे। इसी के अथवा पार्ट में जो है शैक्षिक भ्रमण का महत्व आपको बताना है। तो इसमें आपको बोला क्या गया है कि आप जो है बानपुर निवासी हिमांशु मान करके शैक्षिक भ्रमण के लिए अपने मित्र प्रियांशु को पत्र लिखना है। कोई भी एक एड्रेस डाल दोगे, ठीक है, जो आपकी मर्जी हो। दिनांक डाल दोगे, उसके बाद मित्र प्रियांशु को पत्र लिख रहे हो सप्रेम नमस्ते करते हुए। फिर आशा है कि आप सपरिवार सा आनंद होंगे या पूर्ण आनंद से होंगे। मैं यहाँ पर प्रसन्न और कुशल हूँ, और आप भी ये लिख सकते हो कि आशा है कि आप भी प्रसन्न सपरिवार प्रसन्न और कुशल होंगे। मैं यहाँ पे प्रसन्न और कुशल हूँ। पिछले सप्ताह हमारे विद्यालय के छात्रों का एक दल व्यायाम शिक्षक जी के साथ शैक्षिक भ्रमण आगरा गया था। व्यायाम शिक्षक मतलब जो अपने पीटी टीचर जो होते हैं ना, उनकी बात कर रहे हैं। हमने वहाँ पर ताजमहल, पुराना किला, दयाल बाग आदि प्रमुख स्थान देखे। आप कोई भी स्थान का यहाँ पे जिक्र कर सकते हो जो आपने देखा हो। विशेषकर वहाँ पर मुगल स्थापत्य कला को देखने का अवसर मिला। वहाँ विश्वविद्यालय, हिंदी संस्थान तथा वायुसेना का विशाल परिसर भी देखने का को भी देखने का अवसर मिला। इस तरह हमें वहाँ सभी बातों का मिला जुला ज्ञान प्राप्त हुआ। यहाँ पे क्या हुआ, आपने देखा ही नहीं बल्कि ज्ञान भी प्राप्त किया कि क्यों बना है, कितने साल पुराना है, किसने बनवाया था, ये सब। साथ ही भ्रमण करवाने करने में सावधानी बरतने का अनुभव भी मिला कि किस तरह का भ्रमण होता है। मित्र, छात्रों के लिए शैक्षिक भ्रमण का विशेष महत्व रहता है। आपको भी ऐसे स्थानों का भ्रमण करना चाहिए। पत्रोत्तर की परीक्षा में तुम्हारा मित्र हिमांशु, जो आपको लिखा गया है पत्र में लिखना था ये आंसर, ठीक है। अगला जो है आपसे क्या पूछा गया, आपका बीसवां प्रश्न, बीस ही प्रश्न आएंगे, ये ध्यान रखना है आपको, बीस से ज़्यादा प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। आपके विद्यालय के एस यू पी डब्ल्यू शिविर में अनुपयोगी अनुपयोगी सामग्री से निर्मित उपयोगी सामग्री की बिक्री हेतु एक विज्ञापन तैयार करना है। इसी में अथवा पार्ट भी मिलेगा, या तो आप ये कर दो या फिर ये कर दो। रक्षक हेलमेट बनाने वाली कंपनी की बिक्री बढ़ाने के लिए 25 से 50 शब्दों में विज्ञापन तैयार कीजिए। तो दोनों में से कोई भी एक करना है। और मैं आपको ये विज्ञापन का तो बता ही रहा हूँ आंसर, और यहाँ पर जो है दिशा निर्देश क्या है आपके, किसी भी PDF को प्राप्त करना चाहेंगे तो यहाँ पर दिशा निर्देश लिखे गए हैं, तो आप PDF प्राप्ति के लिए इस दिशाओं को, इस निर्देशों को जो है फॉलो कर सकते हैं। यदि आप चाहें तो, अगर आपको PDF नहीं चाहिए तो आप वीडियो से काम चला सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आपका जो आंसर था उसकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले जो है आपका यहाँ पर अनुपयोगी सामग्री से हमने जो है उपयोगी सामग्री बनाई है। तो हाँ, सुनहरा मौका, सुनहरा मौका, इस तरह से जो हम थोड़ा सा डालेंगे, जैसे कि आप कभी भी पैम्पलेट देखा होगा अखबारों में, आपके घर के बाहर भी फेंक के जाते हैं, देते हैं, तो इस तरह का ही होता है। सुनहरा मौका, सुनहरा मौका, चूक ना जाएं। राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय में एस यू पी डब्ल्यू शिविर में अनुपयोगी सामग्री से निर्मित उपयोगी सामग्री की बिक्री हेतु लगी प्रदर्शनी में आइए। मन भावक सामग्री को उचित मूल्य पर खरीद कर ले जाइए, आपके घर की शोभा बढ़ाइए। ठीक है, अति आधुनिक कलाकृतियां हैं और गृह सौंदर्य प्रसाधन यानी घर को सजाने के साधन है। पधार कर छात्रों का उत्साहवर्धन कीजिए। दिनांक दे दीजिए, समय कौन सा रहेगा, ये किस समय से किस समय तक जाएंगे और बिक्री केंद्र कहाँ पे आप डाल रहे हैं वो बता देंगे। तो इस तरह से आंसर हो जाएगा। रक्षक हेलमेट के प्रचार हेतु आपको बताना है, तो हम कहते हैं धमाका धमाका, रक्षक हेलमेट मजबूत एवं हल्के एस आई मार्का वाला, ठीक है, पंद्रह प्रतिशत की भारी छूट है, स्टॉक सीमित है, ठीक है। और इसके बाद में है महिलाओं के लिए रंग बिरंगे एवं विशेष हेलमेट हेलमेट भी उपलब्ध है, एक बार अवश्य खरीदें। आपके सिर का रखवाला रक्षक हेलमेट। संपर्क जो है आप कर सकते हैं हेलमेट के लिए कि ये है, और स्थान लिखना चाहें तो स्थान भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपका जो है ये प्रश्न पत्र था जिसको आपने देखा, और ये है इंस्ट्रक्शंस जो PDF आप प्राप्त करना चाहें, चाहें आप दो हज़ार बाईस का सैम्पल पेपर का प्राप्त करें तो दो हज़ार बाईस का सैम्पल पेपर का प्राप्त कर लीजिए, वो भी मिल जाएगा आपको। दो हज़ार तेईस का प्राप्त कर लीजिए, वो भी मिल जाएगा आपको। दो हज़ार चौबीस का प्राप्त कर लीजिए, वो भी मिल जाएगा आपको। दो हज़ार बाईस हो या दो हज़ार तेईस हो सैम्पल पेपर या दो हज़ार चौबीस हो, ये सारे के सारे आपके सामने उपलब्ध रहेंगे। जो वीडियो आप देखते हैं उनके सैम्पल पेपर्स उपलब्ध हैं और प्लेलिस्ट आपके नीचे आ रही है और डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है मैंने प्लेलिस्ट, तो प्लेलिस्ट को आप चेक जरूर करिए, उसमें सब कुछ मिल जाएगा जो आपको चाहिए। Thank you very much, have a good day.